नमस्कार दोस्तों, पूजा शक्ति चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है किस प्रकार एक रुपया आपका जीवन जो है बदल सकता है। नवरात्रि के शुभ अवसर पर जहां पर बहुत से कार्य किए जाते हैं अपने जीवन में सुख समृद्धि के लिए, वहीं आसान से उपाय करके हम हमारी नौकरी की परेशानी को भी दूर कर सकते हैं, घर में धन लाभ भी ला सकते हैं तथा बीमारियों से भी जो है छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं। यहीं एक और बात करेंगे हम एक रुपए के सिक्के के साथ चावल की भी। भारतीय संस्कृति में चावल को अत्यधिक महत्व दिया गया है। चावल को जो है पूर्णता का प्रतीक तथा देवी देवताओं का प्रिय भोग भी माना जाता है। जहां खीर के प्रसाद से भोलेनाथ को आसानी से मनाया जा सकता है, वहीं पर खीर के प्रसाद से जो है माता लक्ष्मी की अपार धन की मनोकामना जो हम करते हैं, माता लक्ष्मी आशीर्वाद स्वरूप हमें अवश्य ही देती है। भाइयों और बहनों, तो आज का जो पहला उपाय है वो है मन चाही मनोकामना। मनोकामना आपकी कोई भी हो, नवरात्रि का शुभ अवसर है तो माँ जो है आपकी मनोकामनाएं सभी पूरी करेंगी। आप भी दिल से मांगिए जो मनोकामना चाहते हैं, पुत्र प्राप्ति चाहते हैं, विवाह संबंधी चाहते हैं, नौकरी संबंधी चाहते हैं, पति पत्नी के झगड़े समाप्त करना चाहते हैं, नौकरी के लिए बहुत पदोन्नति तथा धन भी चाहते हैं, तो मांगिए, क्योंकि माता रानी जो है दिल खोल कर आशीर्वाद देती हैं तथा सभी की खाली झोलियां जो हैं वो भरती हैं। तो एक बार जोर से पहले जयकारा लगा दीजिए कि साचे दरबार की जय और जय माता रानी की हो। तो मन चाही मनोकामना पूरी करने के लिए नवरात्रि के शुभ शुक्रवार वाले दिन रात को 10 बजे आपको क्या करना है, एक कटोरी आपको पहले चावल लेने हैं। पहले एक चौकी पर आप कलश रख लीजिए। कलश के ऊपर शुद्ध केसर से, क्योंकि केसर जो है बहुत महत्व रखता है और केसर जो हो असली हो, इस बात का ध्यान रखें। स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है। स्वास्तिक का चिन्ह कैसे बनाना है मैं अपने सभी सब्सक्राइबर्स को बता चुकी हूँ कि स्वास्तिक जो है कटा हुआ ना बनाए, तो कृपया वो जो वीडियो है पहले देखें, अन्यथा ये जो उपाय है आपका बिल्कुल भी फलेगा नहीं। स्वास्तिक का चिन्ह बिना कटा हुआ आपको बनाना है। उसके ऊपर पानी से भरा एक कलश रखना है आपको। पानी जो हो शुद्ध पानी होना चाहिए, इसमें किसी भी प्रकार का कुछ भी नहीं मिलाना है, सिर्फ आपको सिंपल जो है पानी लेना है। कलश में चावल, दुर्वा और एक रुपए का सिक्का डाल दें आप। फिर एक छोटी सी प्लेट में जो हमने एक कटोरी चावल लिए थे भरकर उस पर कलश की स्थापना कर दीजिए। उसके ऊपर श्रीयंत्र स्थापित कर दीजिए। अगर आपके पास श्रीयंत्र नहीं है तो जैसा स्वास्तिक मैंने बनाया था वैसा बनाकर उसे ही श्रीयंत्र का रूप जो मानिए, क्योंकि वो स्वास्तिक अपने आप में ही श्रीयंत्र का दूसरा स्वरूप माना जाता है।
इसके बाद इसके निकट चौमुखी दीपक जलाकर उसका कुमकुम और चावल से आपको पूजन करना है। इसके बाद जो है आप लक्ष्मी चालीसा का पाठ करिए। 10 मिनट तक लक्ष्मी जी का ध्यान करके अपनी जो भी मनोकामना हो माता लक्ष्मी के सामने बोल दीजिए। अब माता रानी जो है आप पर कृपा अवश्य बरसाएंगी। जो दीपक होगा गाय के घी का रखना है आपको दीपक, तथा एक छोटी सी कटोरी में वहीं थोड़ा सा दीपक प्रसाद स्वरूप भी आप रख दीजिए। मिश्री का भोग लगा दीजिए, लाल फूल चढ़ा दीजिए तथा अगर अपने क्षमता अनुसार और भी कोई डेकोरेशन कर सकते हैं, रंगोली बना सकते हैं आप, ताज़े फूलों की माला दे सकते हैं। इतना सा कार्य करिए, आपके देखिए जीवन में किस प्रकार धन का आगमन भी शुरू होता है और जो भी कोई इच्छा होगी माता रानी कृपा कर कर आप पर अवश्य ही आपकी मनोकामना की पूर्ति करेंगी। अब नौकरी नहीं मिल रही है, काफ़ी परेशान चल रहे हैं, ऑफिस में भी काफ़ी परेशानियां चल रही हैं। बहुत आसान सा उपाय यहाँ पर बताऊंगी। आपको नवरात्रि के पहले दिन से ये कार्य शुरू करना है। मीठे चावल रोज बनाकर आपको कौवों को खिलाने हैं। देखिए किस प्रकार से आपकी जो नौकरी की समस्या है मीठे चावलों द्वारा आपको जो है इससे जो समाप्त भी होगी, आपकी मनचाही नौकरी भी आपके हाथ लग जाएगी। तथा अगर नौकरी इंटरव्यू में दिक्कत आती है, वहां जाकर भूल जाते हैं, कुछ समझ नहीं आता है क्या बात करें, आता सब कुछ है परंतु समझ नहीं आता है कि क्या करें, ये कार्य करके देखिए सभी प्रकार की परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। ग्रह चाल जो है आपके हिसाब से चलने लगेगी। अब एक और छोटा सा उपाय एक रुपए के सिक्के का आपको क्या करना है। अगर आपके जीवन में जो है बिल्कुल भी आपकी कोई मनोकामना पूरी नहीं होती है, सदैव कष्टों से भरा हुआ आपका जीवन है तथा आपके जीवन में आपको लगता है कुछ बचा ही नहीं है, तो चावलों का एक मुट्ठी ढेर आप लें, अपने हाथ के मुताबिक एक मुट्ठी चावल ले लीजिए, उसमें एक रुपए का सिक्का रख दीजिए। अब ये जो चावल है आपको मुट्ठी बंद में ही इसमें सिक्का रखकर ऐसे ही आपको किसी मंदिर में जाना है, अपनी मनोकामना पूरे रास्ते भर कहनी है मनी मन, तथा ये जो चावल हैं वहाँ पर आप चढ़ाकर आ जाइए। किसी भी मंदिर में जाइए, माता के, हनुमान जी के, गणेश जी के, शिव जी के, जो मंदिर आपके पास में हो वहाँ पर जाइए तथा ये जो कार्य है अपने जीवन में अपनाइए। आप देखिए कुछ ही दिनों में जो है आपके कार्य बनने लगेंगे तथा धन का आगमन भी शुरू होने लगेगा। ये जो कार्य है कई प्रकार की समस्याएं दूर करता है, आपकी ग्रह दशा जो है उसकी अशुभता को दूर करता है तथा ये एक प्रकार का महादान भी कहलाता है। ये करने से आपके जीवन में खुशियां भी आएंगी तथा आपके जीवन के सभी प्रकार के कष्टों से आपको राहत प्रदान मिलेगी। अब क्योंकि नवरात्रों का बहुत ही शुभ मुहूर्त आ रहा है तो ये कार्य आपको कब से करना है? अभी जब नवरात्रि का पहला शनिवार हो, उस दिन से आपको ये कार्य करना है और ये लगातार तैंतालीस दिन तक करना है। आप क्या करें, एक रुपये का सिक्का, पाँच रुपये का सिक्का या फिर दस रुपये का सिक्का, जो मिल जाए आपको, पर तैंतालीस दिन तक। वैसे ही अगर आपने पहले दिन एक दिन एक रुपये का सिक्का लिया है तो तैंतालीस दिन लगातार एक रुपये का सिक्का लेंगे। दस रुपये का लिया है तैंतालीस दिन दस रुपये का लेंगे। पाँच रुपये का सिक्का लिया है तैंतालीस दिन पाँच रुपये का सिक्का लेंगे। लेने के बाद रात को सोते समय अपने तकिए के नीचे रख दीजिए, आराम से सोइए और सुबह उठने के बाद जो भी आपके घर के आसपास आपको गरीब दिखता है, जमादार दिख जाए तो उसे दीजिए। ये कार्य अगर आपने लगातार बिना किसी नागे के तैंतालीस दिन तक कर लिया तो आप देखिए आपके जीवन में जो है धन का आगमन किस प्रकार शुरू होता है। बहुत से ये लोग कार्य करते हैं, नवरात्रि में सही समय होता है सभी प्रकार के उपायों के लिए। अगर आपने ये कार्य कर लिया बिना किसी रुकावट के, बिना किसी टोक के, तथा ये कार्य करते समय आपको किसी से नहीं बताना है, तैंतालीस दिन तक इस बारे में किसी से कोई चर्चा नहीं करनी है कि आप किस प्रकार का कार्य कर रहे हैं, किस वजह से कर रहे हैं। आप देखिएगा कि आपके जीवन में धन का आगमन शुरू होगा ही होगा। तथा ये कार्य करने के बाद आप खुद जो है अपने जीवन में देखेंगे कि कहाँ से धन आ रहा है, आपको खुद नहीं पता लगेगा। सभी प्रकार के कष्टों से राहत भी मिलेगी। ये छोटा सा दान है, परंतु ये दान जो है बहुत सा धन लेकर आता है जीवन में। अगर कोई जमादार नहीं मिल पाता है तो जो आपको व्यक्ति, कोई ऐसा व्यक्ति जिसे देखकर आपके दिल में दया आए, उसे स्पेशली दीजिए, आपके कष्टों का निवारण अवश्य होगा। तथा वो दान करने के बाद आप भूल जाइए, पूरा दिन आपको उस बारे में सोचना भी नहीं है तथा किसी से इस बारे में कोई चर्चा नहीं करनी है। ये बहुत ही बड़ा उपाय है। ये ऐसा उपाय है जो करने के बाद आपके जीवन में निरंतर धन का आगमन शुरू होगा। जब जब आपको पैसे की तंगी लगे, ये उपाय आप शुरू कीजिए, आपके जीवन में देखिए किस प्रकार रुका हुआ धन जो है आने लगेगा और धन का आगमन बहुत आसानी से शुरू होगा। अब नवरात्रों के लिए दक्षिण दिशा की ओर मुख कर कर कभी भी अपना भोजन ग्रहण ना करें। इससे जो है आपके घर में सुख समृद्धि भी जाएगी तथा आपका जो चलता फिरता व्यापार है वो भी चला जाएगा और आपके जीवन में जो है धन का आगमन भी रुक जाएगा और पैसों की तंगहाली होने लगेगी। खाने पीने की आदतें एक ऐसी होती हैं, अगर हम उस समय पर त्योहारों में इस बात का ध्यान ना रखें कि किस मुख होकर हमें भोजन ग्रहण करना है, किस तरफ नहीं बैठकर भोजन करना, तो ये आदतें हमें जो है गरीब बनाती हैं। तो आप इस बात का ध्यान अवश्य ही रखें तथा ये छोटी-छोटी बातें होती हैं जिन्हें हम अपनाकर हमारे जीवन में धन का आगमन शुरू कर सकते हैं।
अब भाइयों और बहनों, अपार धन प्राप्ति के लिए नौकरी वाले जो व्यक्ति हैं उनके लिए एक बहुत छोटा सा उपाय यहाँ बताऊँगी मैं। आपको क्या करना है, क्योंकि जो बॉस होता है उसके द्वारा ही हमारा प्रमोशन, आगे हमारी तरक्की सब डिपेंड करती है। अगर हमारा बॉस खुश रहेगा तो हमें निश्चित ही तौर पर प्रमोशन भी मिलेगा, हमें उच्चता भी प्राप्त होगी तथा वहीं हमारे ऑफिस में जो है हमें एक अलग ही नज़रिया सभी लोगों की नज़र में देखने को मिलता है, सभी हमें एक ऊंचा स्थान देने लगते हैं। तो बॉस की नज़रों में उन्नति पाने के लिए आप क्या करेंगे, ये कार्य जो है आपको नवरात्रि की सप्तमी अष्टमी, आप दोनों दिन में से किसी भी दिन कर सकते हैं। खीर अपने घर की बनाकर माता रानी को भोग लगाएं तथा उस खीर का जो प्रसाद होता है वो अपने बॉस को जाके खिला दीजिए। उसके बाद आपको उस ये सप्तमी या अष्टमी के बाद से कार्य शुरू कर कर हर रविवार को आपको ये कार्य करना है। महिलाएं भी कर सकती हैं, पुरुष भी कर सकते हैं, अशुद्धि वाले दिनों में भी आप ये कार्य कर सकते हैं, परंतु हाँ, नवरात्रि का जो कार्य शुरू करेंगे कृपया अशुद्धि वाले दिनों से शुरू ना करें। अब इसके बाद ये कार्य शुरू हो गया, आप अपना नियम बना लीजिए कि आपको हर रविवार को जो है अपने बॉस को अपने घर के बनी हुई खीर का जो भोग है वो लगाना है तथा उसमें केसर ज़रूर मिलाइए। आप देखिए कि किस प्रकार से विद इन थ्री मंथ्स आपको रिजल्ट्स भी सामने आएंगे। ये जो कार्य है हम बहुत लोगों को बताते हैं, बहुत से लोग जो हैं अपनी जीवन में तरक्की पाते हैं, क्योंकि मैंने पहले आप सभी को याद होगा जब हमने वीडियो बनाया था तो मैंने कहा था कि Navratrai एक ऐसे त्यौहार हैं जिसमें सभी प्रकार के उपयोग प्रयोग किए जाते हैं, तंत्र विद्या में भी किए जाते हैं, ज्योतिष में भी किए जाते हैं तथा कई प्रकार की सिद्धियां भी प्राप्त की जाती हैं। परंतु ये जो आज के उपाय हैं सभी घरेलू उपाय हैं, इससे किसी का भी अनहित नहीं होगा तथा ये जो कार्य है करके आप अपने जीवन में खुशहाली अवश्य ही लेकर आएंगे। तो भाइयों और बहनों, इसी आशा के साथ कि हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। ये नवरात्रि के जो नौ दिन हैं आप सभी के जीवन में खूब सारी खुशियां लेकर आए और माता रानी सभी को खुशियां दे तथा सभी कार्य जो हैं मंगल हो जाएं। जोर से बोलिए जय माता जी, एक बार ज़रूर जयकारा लगा के अवश्य बोलिएगा jai mata di। तो धन्यवाद दोस्तों, आप सभी का मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।